हेलो दोस्तों, गर्मियों की छुट्टियाँ शुरू हो चुकी है और ऐसे समय में हम सभी लोग अपनी छुट्टियाँ बिताने के लिए ठंडी जगह पर जाना पसंद करते हैं। तो क्या आप लोगों को पता है कि भारत में कई सारे ऐसे हिल स्टेशन हैं जो कि अंग्रेज़ों के द्वारा आज से सौ साल पहले बनाए गए थे और वो सारे हिल स्टेशन इस समय काफ़ी बड़े Famous Hills Stations बन चुके हैं। तो हम आज की इस वीडियो में उन्हीं सब हिल स्टेशनों के बारे में जानकारी लेने वाले हैं जिनकी शुरुआत आज से तकरीबन 100 साल पहले अंग्रेज़ों के द्वारा की गई थी, जो कि आज की डेट में ये सभी hill station famous tourist destination बन चुके हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि अंग्रेज़ों के द्वारा पहला कौन सा हिल स्टेशन बनाया गया था। तो आपने दार्जिलिंग का नाम तो अवश्य ही सुना होगा। दार्जिलिंग की शुरुआत एज ए टूरिस्ट डेस्टिनेशन के रूप में अंग्रेज़ों के द्वारा शुरुआत की गई थी और इस समय दार्जिलिंग जो है वो ट्रेन से भी कनेक्टेड है। और आपको बताते चले कि दार्जिलिंग इतना Famous हो चुका है कि इसका नाम इस समय यूनेस्को वर्ल्ड की साइट पर भी लिस्टेड हो चुका है। इसके बाद दूसरा जो हिल स्टेशन अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था वो यहाँ पर शिमला का नाम है। शिमला पर अंग्रेजों का अधिकार 1815 ईस्वी में ही हो गया था और शिमला ठंडी जगह होने के साथ साथ British लोगों के लिए काफ़ी Famous जगह भी हुआ करती थी। और शिमला को लेकर आप लोगों को ये भी जानकारी दे दे कि अंग्रेजों ने शिमला में जो चर्च, बंगले और स्कूल आज भी वहाँ पर मौजूद है। तो दोस्तों, यदि आप हिमाचल प्रदेश में घूमने के लिए जा रहे हैं तो शिमला आप सभी लोगों के लिए काफ़ी Famous टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन सकता है। और इसके साथ साथ अंग्रेजों ने जो अगला हिल स्टेशन बनाया था वो यहाँ पर माथेरन है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप मुंबई के आसपास रहते हैं तो आपने माथेरन का नाम तो अवश्य ही सुना होगा। अंग्रेजों के द्वारा इस हिल स्टेशन का निर्माण 1907 ईस्वी में किया गया था। यदि आप माथेरन घूमने के लिए जाना चाहते हैं तो वहाँ पर अंग्रेजों के द्वारा जो टॉय ट्रेन बनाया गया था वो टॉय ट्रेन अभी भी वहाँ पर चलती है। आप उस टॉय ट्रेन पर बैठकर वहाँ के खूबसूरत नज़ारों का अनुभव कर सकते हैं। इसके अलावा अंग्रेजों के द्वारा जो अगला हिल स्टेशन बनाया गया था वो यहाँ पर पंचमढ़ी है। जी हाँ दोस्तों, पंचमढ़ी एक ऐसा खूबसूरत हिल स्टेशन है। जब गर्मियों के समय मध्य प्रदेश में गर्मी पड़ती थी तो उस समय जो अंग्रेज थे वो पंचमढ़ी में ही जाकर विश्राम किया करते थे। और आज की बात करें तो आज ये पंचमढ़ी इतना ज़्यादा Famous टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन चुका है कि दुनिया के दूसरे देशों के लोग इस पंचमढ़ी हिल स्टेशन की सैर करने के लिए आते रहते हैं। इसके अलावा अगला हिल स्टेशन का नाम यहाँ पर ऊटी है। जी हाँ दोस्तों, ऊटी को पहले अंग्रेजों के द्वारा ओटा कल मांडू के नाम से जाना जाता था। बाद में इसका नाम यहाँ पर ऊटी रखा गया और इस ऊटी की शुरुआत अंग्रेजों के द्वारा सन 1908 में की गई थी। आपको बता दें कि ऊटी में घूमने के लिए दूर दूर से जो टूरिस्ट लोग हैं वो यहाँ पर अप्रैल महीने से लेकर नवंबर महीने तक किसी भी मौसम में घूमने के लिए आ सकते हैं।
इन सभी फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन के साथ साथ देहरादून और मसूरी भी इस लिस्ट में शामिल है, जिनकी शुरुआत अंग्रेज़ों के द्वारा की गई थी, जो कि आज भी इतने ज़्यादा फेमस हैं कि दूर देश से दुनिया के लोग इस टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर घूमने के लिए आते हैं। तो दोस्तों, इन सभी फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन में से आपका कौन सा फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है? आप कौन से डेस्टिनेशन पर घूमने के लिए जाना पसंद करेंगे? आप अपने विचार हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं।